Hello everyone, welcome back to Saavi's Lifestyle. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे और मैं नहीं हूँ। और रीज़न बता रही थी, एक क्विक एक अपडेट है। और एक्चुअल में मेरा ट्वेंटी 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 डेज़ बोल रही हूँ, ऑलमोस्ट वन मंथ से वीडियो नहीं आ रहा है। रीज़न ये है कि काव्या ट्वेंटी फाइव डेज़ से बीमार थी, बीस दिन ये हॉस्पिटल में काव्या एडमिट थी और हम तीन हॉस्पिटल कंसल्ट कर चुके हैं। तो काव्या के सारे, तो काव्या के को पवना लेक का जो आपने वीडियो देखा था उसके बाद fever हो गया था और वो fever ऐसा था एवरी थ्री आवर्स में आ रहा था, एक सौ एक, एक सौ दो, जो जा ही नहीं रहा था। तो फिर हमने टेस्ट कराए थे तो प्लेटलेट्स कम आए थे, तो डॉक्टर ने बोला था प्लेटलेट्स कम है, डेंगू हो सकता है, आप एडमिट कराइए। फिर जब हम हॉस्पिटल में कंसल्ट करने गए तो उन्होंने बोला कि काव्या को एडमिट करना ही पड़ेगा क्योंकि प्लेटलेट्स बहुत कम है। तो हमने एडमिशन ले लिया और जो ट्रीटमेंट हुआ उससे काव्या को कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। उन्होंने जितने भी टेस्ट होते हैं सारे करा लिए और किसी भी रिपोर्ट में कुछ भी नहीं आया। COVID, COVID antibody भी होता है वो भी कराया, आर टी पी सी आर भी कराया, T B, malaria, dengue, thyroid सारा, डेंटिस्ट से भी मिले हम, ई एन टी से भी मिले, बट कोई रिज़ल्ट नहीं। वहाँ सिर्फ fever आ रहा था, पैरासीटामोल मिल रहा था, एंटीबायोटिक मिल रहा। तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला यार कोई ट्रीटमेंट तो नहीं हो रहा और काव्या खाना भी नहीं खा रही, घर चलते हैं, घर पे ठीक हो जाएगी, मैं केयर करूँगी। तो बट जो हम घर पे लाए तो काव्या की तबीयत और ख़राब हो गई। काव्या रात को सो ही नहीं पा रही थी, उसको सांस नहीं आ रही थी, तीन तीन चार चार सेकंड बाद उसे सांस आ रही थी। तो इस तरह हमारे दो दिन घर पे रहे। तो हम जब हॉस्पिटल में थे तो डॉक्टर ने बोला था कि डेंटिस्ट को दिखाओ, दांत इसके सड़ गए। तो हम डॉक्टर के पास गए, वो fever का रीज़न ये भी हो सकता था। तो डेंटिस्ट से मिले तो डेंटिस्ट ने बोला हाँ दांत इसके सारे डैमेज हो गए, इसका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा और ये कॉपरेट नहीं कर रही तो एनेस्थीसिया दे के बेहोश करके सर्जरी, तो हम ऐसे नहीं कर सकते, पीडियाट्रिशियन सजेशन चाहिए होगा। तो हम दूसरे हॉस्पिटल गए क्योंकि वहाँ से तो इम्प्रूवमेंट नहीं लगा। तो दूसरे हॉस्पिटल में जब उन्होंने देखा काव्या को तो बोला पंद्रह दिन से बुखार है, तो कोई सीरियस इशू ना हो जाए तो उसे एडमिट करना पड़ेगा। तो उसे एडमिट किया एक दिन को, फिर से उन्होंने वो सारे टेस्ट जो हमने कराए थे वो उन्होंने नील एंड वॉइड कर दिया, कहा कि वहाँ से इम्प्रूवमेंट नहीं आया और आपने सारे टेस्ट प्राइवेट कराए थे, तो हम प्राइवेट टेस्ट पे बिलीव नहीं करते क्योंकि सारा ट्रीटमेंट प्राइवेट था, हम गवर्नमेंट में गए थे सेकेंड टाइम, तो बहुत पैसा भी लगा। तो उन्होंने कहा हम प्राइवेट लैब का हम बिलीव नहीं करते, तो हम गवर्नमेंट में भी सारे टेस्ट हुए, यूरिन कल्चर, यूरिन टेस्ट, कुछ टेस्ट बाहर से कराने पड़े, तो काफ़ी पैसा भी लगा और एनर्जी भी लगी और कुछ नहीं आया किसी भी रिपोर्ट में। फिर उन्होंने कहा इसकी यहाँ स्वेलिंग है तो डेंटल कॉज भी हो सकता है। यहाँ पे भी सेम फीडबैक मिला क्योंकि कॉज नहीं मिला। तो उन्होंने जो रिकमेंड किया हम डेंटिस्ट से मिले, तो डेंटिस्ट ने बोला हमारा डेंटल अच्छा नहीं है, आप किसी और हॉस्पिटल में कराइए जहाँ पे बच्चों का हो, पीडियाट्रिक सजेशन हो। तो वहाँ से fever तो उतर गया था। और जिस दिन ये COVID वार्ड में एक दिन रही थी, रिपोर्ट आने का वेट करते नेगेटिव आने का, तो इसकी जो लिप्स है उसमें सब पस आया। तो पस मैंने फ़ोटो खींची थी, तो पस आई थिंक लिप्स से आया, कहाँ से आया, पूरे मुंह में छाले भी थे। पता नहीं क्या हुआ इसको, लोगों ने बोला कि डेंटल कॉज है, तो इसके बाद इसका fever उतर गया। उतरा तो नहीं, इसके साथ क्या हो रहा था, मैं बहुत मेडिसिन दे रही थी तो मैं थोड़ी वर्रीड हो गई थी, इतना मेडिसिन इसका चल रहा है। तो इसको स्पंज कर जैसे ये लेटी हुई है तो ये पूरा हीट हो जाती थी और जैसे ही बैठती थी इसका बुखार उतर जाता था। तो मैंने ना दवाई दी ही नहीं, इसको पैरासीटामोल नहीं दिया, सिर्फ fever, मैंने जैसे fever आता था हैंकी को गीला किया और पोछा। तो 20 दिन तक मेरा यही सब चला। हॉस्पिटल में सिर्फ मैं रहती थी, मेरे हस्बैंड दिन सुबह आते थे 11 बजे और रात को 9 बजे चले जाते थे घर, तो मैं ही रहती थी। तो मैंने कुछ वीडियो बनाए, बट मैं ऐसे वीडियो अपलोड करना मुझे अच्छा नहीं लगता और ना देखना पसंद है। लोग सिंपैथी पाते हैं बट मुझे नहीं चाहिए। मुझे हाँ पैसों की ज़रूरत है क्योंकि इसकी काफ़ी सारी सर्जरी। तो उसके बाद हम डेंटिस्ट से मिले तो डेंटिस्ट ने इसके दांत देखे, एक्सरे कराया गले का, नेक का, अपॉइंटमेंट भी दी थी सर्जरी की, बट उन्होंने बोला इसकी सर्जरी नहीं हो सकती, यहाँ पे स्वेलिंग है और नोज़ में भी स्वेलिंग है जिसकी वजह से ब्रीथ नहीं कर पा रही है, इन्फेक्शन कॉमन है, तो स्प्रे दिया है, उससे थोड़ी, उससे अभी भी ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो रही है। तो आज है थर्टी फर्स्ट और इतने दिनों बाद मैंने सोचा चलो अपडेट कर दूँ क्योंकि चैनल खोला है, वीडियो तो आना चाहिए, बट मेरा मन ही नहीं था किसी से भी बात करने का। घर से भी फ़ोन आते थे, मैंने किसी का फ़ोन तक नहीं उठाया, इतनी मैं मेंटली डिस्टर्ब हो गई थी। तो हो जाता है, मैं किसी से बात नहीं करती। अभी डॉक्टर ने बोला ये इसका जॉब भी छोटा है, इसका भी सर्जरी होगा और ये सब प्राइवेट होगा। तो जॉब का सर्जरी बोला है वो 7 इयर्स में होगा, ईयर्स का भी होगा। हम इतने एन जी ओ जाते हैं, इतने सारी जगह जाते हैं, कहीं से कोई हेल्प ही नहीं मिलती। गवर्नमेंट की पॉलिसी बहुत ही वियर्ड है। तो मैंने सोचा चैनल ही खोल लेती हूँ, अगर मेरा चैनल ग्रो हो गया तो मैं शायद चैनल से इतना अर्न कर लूँगी कि शायद मुझे किसी एन जी ओ में जाके पास जाके कुछ पैसों की ज़रूरत ना पड़े। तो मैं थोड़ा सा, मैंने आज थोड़ा सा वेल फील कर रही थी और काफ़ी बहुत वीक हो गई है। अभी भी वो कुछ खा ही नहीं पा रही, उसके गले में पता नहीं क्या हो गया है, सारा वो वॉमिट कर देती है। जब वो बॉर्न हुई थी ना वही प्रॉब्लम हो गई है। जब उसकी सर्जरी हुई थी ना ऑक्सीजन पाइप और खाने की नली की, तो 2.5 साल तक इसका जो वॉमिट करते हैं ना, जब मुंह नहीं खुलता बड़ा तो क्या होता है, नोज़ से आता है फूड, तो सारी वॉमिटिंग ये नोज़ से अभी भी कर रही है।
तो इसलिए परेशान हो गई थी। तो मेरा मन नहीं था वीडियो बनाने का। थोड़ी थोड़ी वीडियो मैं साइड में लगा दूँगी। मैंने वीडियो बनाया बट अच्छा नहीं लग रहा था कि ऐसी वीडियो मैं डालूँ। आई होप मेरी प्रॉब्लम समझ गए होंगे। अगर मेरा वीडियो इसके dental surgery होगी तो मैं उसका वीडियो डालूँगी और बताऊँगी क्या प्रॉब्लम है, हम क्या ट्रीटमेंट हुआ है और आपको केयर कैसे करनी चाहिए। और अभी वीडियो को एंड करती हूँ और मैं मिलती हूँ अच्छे से वीडियो के साथ। Bye bye, thanks for.